Well, they say sedans are dying, but some manufacturers are still trying. Uh, वैसे मैं इस थियरी में बिलीव नहीं करता कि कोई भी सेगमेंट जो है वो कभी मरने वाला है। If you look at the EVs, वहाँ पे sedan segment is growing, but conventional sense में अगर आप बात करोगे पेट्रोल डीजल जो या फिर आईसीई जो कार्स है वहाँ पर सेडान्स जो है वो थोड़ा स्ट्रगल कर रही है। बट क्या ये चलता रहेगा नहीं चलता रहेगा वो तो समय बताएगा। मैं आपको बताऊंगा Hyundai Verna जो न्यू जनरेशन है उसमें कई सारी जो प्रीवियस जनरेशन की कमियां थी उनको एड्रेस करने की कोशिश की है। जैसे कि क्रैम्प्ड इसका रियर स्पेस होता था, अगर आप ले रहे हो तो टेक्निकली वो टू सीटर होती थी अगर आप सिक्स फीट से लंबे हैं। बट अभी व्हील बेस इसका सेगमेंट में ज़्यादा बताया गया है, बहुत सारी फर्स्ट इन क्लास चीज़ें हैं वो इसमें आई है। अब उनमें से क्या सही मुझे लगा, क्या नहीं लगा और क्या ये सेफ हुई है, क्योंकि वरना के बारे में और सेफ्टी के बारे में हम एक साथ कभी नहीं सोचते हैं, उन सब चीज़ों की बात करेंगे। नमस्कार खमागणी दिव्य सज्जनों, my name is Vikas Yogi, you watching icn studio and here is everything that you need to know about the brand new Hyundai Verna. Alright, I'll not talk about the design क्योंकि उसके बारे में आप ऑलरेडी शायद सुन चुके हैं, जान चुके हैं, बहुत सारे वॉक अराउंड वीडियोस भी आ चुके हैं। मैं बात करूंगा मेरे ऑब्जर्वेशन की डिज़ाइन के बारे में। डेफिनेटली लंबी हुई है, 2670 mm का व्हील बेस है जो कि सेगमेंट में सबसे ज़्यादा है, बट जो फ़र्क है वो बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है, वो 10-20 mm वाला फ़र्क है। लंबाई के मामले में अगर बात करोगे तो लंबी हुई है पहले से फॉर श्योर, क्योंकि इसको ज़रूरत भी थी लंबी होने की। बट हाँ, लंबाई के मामले में अभी भी सिटी जो है वो मामूली थोड़ी सी बड़ी है। जब अंदर जाएंगे तब उसके बारे में बात करेंगे कि स्पेस कैसा है, स्पेशली रियर सीट का। But design elements like I said, cuts and creases everywhere. जो एरो व्हील्स हैं उनको रादर सिंपल रखा गया है, two two zero five fifty five sixteen inch के टायर्स हैं, चाहे फिर आप ये वाला वर्जन लीजिए या फिर जो वन पॉइंट फाइव लीटर का टर्बो है वो लीजिए, क्योंकि डीजल तो अब आता नहीं है तो उसके बारे में बात नहीं कर रहे हैं। But anyway, let's go inside the car and see what do you have inside और क्या स्पेस जो है वो डेफिनेटली ज़्यादा हुआ है। I don't think मुझे कभी ऐसा लगा था कि मैं Hyundai Verna के बारे में बोलूँगा कि भैया यहाँ पर दो छः फुट के बंदे बैठ सकते हैं, and this has finally happened thanks to the wheel base. आगे वाली जो सीट है ये वाली स्पेशली वो छः फीट के हिसाब से एडजस्टेड है और ये वाली भी छः फीट के हिसाब से एडजस्टेड है, but this is slightly straight. But मोटे मोटे तौर पे अगर आप देखोगे तो मेरे जैसा बंदा हु इज़ नॉट टॉल वो तो आराम से बैठ सकता है। इनफैक्ट uh, जो थाई सपोर्ट है वो इतना अच्छा लग रहा है कि अगर आप थोड़े लंबे भी होंगे पाँच नौ पाँच दस तक, I don't think ऐसी कोई परेशानी होगी। नी रूम भरपूर है, पाँव आपने स्ट्रेच कर सकते हो, no problem at all. But क्योंकि थोड़ा सा स्लोपिंग सॉर्ट ऑफ रूफ लाइन है तो अगर आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेट बैठना पसंद है तो आप नहीं बैठ पाओगे। ऑफकोर्स अगर आप लंबे हैं, मेरी जैसी हाइट है तो आप बैठ सकते हो, बट अगर आप ऐसे चौड़ में होकर बैठना चाहते हो तो I don't think कोई खास परेशानी होगी। बट फिर भी लंबे लोगों को डेफिनेटली थोड़ी सी परेशानी हो सकती है। बाकी जो साजो सामान की चीज़ें मिलती है आपको सभी गाड़ियों में मिलती है कि एक आर्मरेस्ट आपको दे दिया है, दो कप होल्डर्स आपको दे दिए गए हैं, ये कर्टन आपको दे दिया गया है जो कि आप मैन्युअली एडजस्ट कर सकते हो। I think that's a thoughtful touch. But अगर साइड में भी दे दिए जाते तो फिर अच्छी बात हो जाती, बट ओवरऑल ऑलमोस्ट सारी चीज़ें आपको दे दी गई है। रियर एसी वेंट वगैरह है, टाइप सी दो आपको पोर्ट्स दिए हैं और एडजस्टेबल हेडरेस्ट भी मिलते हैं जो कि आपको होंडा सिटी में नहीं मिलते हैं। इसके सेगमेंट में अगर आप बात करोगे तो होंडा सिटी में फिक्स टाइप के आपको हेडरेस्ट दिए जाते हैं, बट मिडिल रो में जो भी बैठ रहा है उसके लिए कोई भी आपके लिए एडजस्टेबल छोड़िए, फिक्स टाइप का हेडरेस्ट भी नहीं दिया गया। तो ये हो गया रियर सीट का हाल। अब चलते हैं फ्रंट पे और देखते हैं कि क्या वहाँ पे है। जैसे कि मैंने कहा था छः फीट के आदमी के हिसाब से एडजस्टेड है और अच्छी बात है, इलेक्ट्रिकल एडजस्टमेंट आपको मिल जाता है और आगे करना हो पीछे करना हो, हालांकि हाइट के लिए आपको अभी भी मैनुअल ही इसे एडजस्ट करना पड़ेगा। अगर इलेक्ट्रिक देते तो अच्छी बात हो जाती, बट एनीवे ये अच्छी चीज़ है कि जो आपका स्टीयरिंग व्हील है वो टिल्ट और टेलीस्कोपिक दोनों तरीके से एडजस्ट होता है और अच्छा ट्रैवल है और इनफैक्ट बहुत अच्छी फील भी ओवरऑल आ रही है। ऐसा डिज़ाइन हमने Hyundai की किसी भी कार में नहीं देखा है। Now this can also be slightly कि कुछ लोगों को पसंद आएगा, बट I think at least वो यूनिकनेस इसमें है। वो थ्री स्पोक नहीं है ऑफकोर्स, जैसे हमने स्कॉडा की कार्स में देखा है कि ये खाली होता है तो ये खाली यहाँ पे भी दिया गया, बट ओवरऑल क्वालिटी जो है, जो आपका जो लेदरेट की फिनिश है वो बहुत अच्छी है, बटन्स की क्वालिटी ओवरऑल बहुत अच्छी है। एक चीज़ जो ओवरऑल डैशबोर्ड का डिज़ाइन है ना, वो डिज़ाइन जो वो ड्राइवर की तरफ थोड़ा सेंट्रिक है, ये हल्का सा मुड़ा हुआ है, ऑलमोस्ट कर्व्ड सॉर्ट ऑफ ये लग रहा है। आ, फिर उसके बाद में ये भी आपको बहुत अच्छी क्वालिटी का जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो नज़र आ रहा है। फिर यहाँ पे टच स्क्रीन है जो कि अच्छी क्वालिटी का अगेन बहुत अच्छा है, 10.25 इंच की टच स्क्रीन आपको मिलती है, आ, जो कि of course Apple CarPlay, Android Auto all that जो सारी चीज़ें हैं वो मिलती ही मिलती है। एक चीज़ आप ये देखोगे, ये जो आपको छोटी सी स्क्रीन दी गई है जिसमें कि आप एसी के बटन्स कंट्रोल देखते हो, बेसिकली टच भी है। इनफैक्ट एक और अच्छी चीज़ है कि अगर आप यहाँ पे प्रेस करोगे तो यहाँ पे आपको जो ऑडियो के सेटअप हैं, मतलब जैसे कि मीडिया में जाना है, रेडियो में जाना है एंड ऑल ऑफ that, वो सारी की सारी चीज़ें आपके सामने यहाँ पे खुल जाएगी, जो कि एक अच्छी बात है। और बटन्स भी आपको दिए गए हैं, जैसे वॉल्यूम का बटन दे दिया गया आपको, और डिफरेंट फाइल्स में अगर आपको जाना हो, या जैसे आप मैं इसे एडजस्ट कर रहा हूँ कि भैया मेरे को किसी और बैंड में जाना है रेडियो के, तो मैं वहाँ पे चला गया हूँ, तो वो चीज़ें दी गई है, जो कि एक अच्छा टच है। बट टच ना हो तो भी बेटर है, क्योंकि बहुत ज़्यादा टच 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 वाली जो चीज़ें होती हैं वो थोड़ी सी प्रॉब्लमेटिक है। तो मेरे हिसाब से अगर सीधा बटन के साथ में सारी की चीज़ें सारी चीज़ें होने लग जाए तो बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। एक चीज़ जो पहली बार हमने देखी है यहाँ पे आ, मतलब Verna में, वो ये कि आपके लिए वेंटिलेटेड प्लस हीटेड सीट्स दोनों है। तो ये हीटेड सीट है जिसकी ज़रूरत आपको भी सर्दी में पड़ जाए तो पड़ जाए, क्योंकि बहुत ही कम हमारे यहाँ पे सर्दी बहुत कम जगहों पे होती है। बट हाँ, वो कहने के लिए हो जाता है कि सेगमेंट बेस्ट फीचर है, सेगमेंट फर्स्ट फीचर है। फिर यहाँ पे देखोगे टाइप सी आपके लिए एक दिया गया है, फिर आपके लिए ट्वेल्व पावर सॉकेट दिया गया, यूएसबी टाइप ए दिया गया। तो सभी लोगों का ध्यान रखा है, जिनके पास पुराना फ़ोन हो वो टाइप ए से चार्ज कर सकते हो। आपको वायरलेस चार्जर भी जो है वो दिया गया है, और आपके पास में फ़ोन अगर चप्पल प्रो मैक्स जितना है तो भी ये आराम से आ जाता है और ज़्यादा हिलता डुलता नहीं है, बहुत अच्छे से ये होल्ड करके रखता है। फिर यहाँ पे एक पार्किंग का बटन आपको दे दिया गया है, फिर ड्राइव मोड है डिफरेंट वो आपको दे दिए गए हैं, जिसके अंदर बेसिकली तीन ड्राइव मोड। अगर मैं इसको टैप करूँगा तो आप यहाँ पे देखोगे कि आपको जो रेगुलर Hyundai अपनी सभी कार्स में देता है ड्राइव मोड, इको मोड हो गया, नॉर्मल मोड हो गया, स्पोर्ट मोड हो गया, उसके साथ में इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो है वो अपना कलर भी चेंज करता है, तो वो एक चीज़ है। बाकी ओवरऑल आई थिंक ये डिज़ाइन हम ऑलरेडी देख चुके हैं। आई थिंक क्रेटा में हमने देखा है, अल्काजार में देखा है, वैसा का वैसा आपको ये जो गियर नॉब है वैसा मिलता है। पार्किंग का बटन आपको दिया गया है, अगर आप इसको टैप करते हो तो आप देखोगे पीछे एक आदमी खड़ा हुआ मिलेगा आपको, हमेशा नहीं ऑफकोर्स, अभी हम गाड़ी शूट कर रहे हैं तो कोई बंदा खड़ा है, बट इसकी क्वालिटी जो है अंधेरे में भी एक्चुअली ठीक ठाक लग रही है, तो वो एक अच्छी चीज़ है। बाकी 360 डिग्री अगर देते थे तो मज़ा आ जाता, जो कि इन्होंने यहाँ पे मिस आउट किया है। तो क्वालिटी लेवल्स वगैरह एक्चुअली बहुत अच्छे हैं। ऑल्दो होंडा सिटी मेरी फेवरेट गाड़ी है, बट यहाँ पे मैं क्लियरली बोल सकता हूँ कि ये quality levels fit and finish के मामले में this is probably the best in the segment, better than the Germans, क्योंकि जर्मन्स की quality over the years in fact down ही हुई है, बढ़ी नहीं है। आ, बाकी ये ट्रिप डुअल टोन थोड़ा फिनिश है, ब्लैक, ये ब्लैक है, ये ये आपको बेज कलर का फिनिश दिया गया है, जो कि ऑफकोर्स सॉफ्ट टच है, क्योंकि सेम कलर की आपको सीट्स भी मिलती हैं। सीट्स भी अगर आप बात करोगे तो क्वालिटी लेवल्स एक्चुअली अच्छे लग रहे हैं, साइड बॉल्स्टरिंग सपोर्ट जो है वो भी अच्छा लग रहा है, तो ओवरऑल ठीक क्वालिटी है। I wish I could say the same thing for the safety as well. And like I said, the quality has definitely gone up. Overall space जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। इनफैक्ट बूट स्पेस भी सेगमेंट में सबसे ज़्यादा है, 528 लीटर्स का। But I wish I could say the same thing for the safety, क्योंकि हमेशा क्लेम जो है इनके बड़े होते हैं। आ, क्योंकि हर बार जब भी कोई प्रेजेंटेशन मुझे याद है वो ये बोलते हैं 55% हाई टेंसाइल स्टील जो है वो बढ़ गया है, और ये 55% का पता नहीं इनका क्या लोचा है या क्या है, पर हमेशा बढ़ता उतना ही है। उसके बाद भी क्रैश टेस्ट रेटिंग में बहुत कुछ देखने को नहीं मिलता। I wish कि ये जो है वो एटलीस्ट 4 स्टार रेटिंग या 5 स्टार रेटिंग अगर लिया है ग्लोबल इनकैप में तो बहुत अच्छी बात होगी। आ, क्योंकि इसका जो सीधा राइवल है, आ, जो दोनों सीधे राइवल्स हैं, चाहे आप स्कोडा स्लाविया स्लैश वर्टूस की बात करो या फिर आप सिटी की बात करो, तो वो ज़्यादा बेहतर परफॉर्म कर पाई है एनकैप क्रैश टेस्ट रेटिंग में। I wish they also do that. But anyway, features जो हैं सेफ्टी के वो डेफिनेटली स्टैंडर्ड दिए हैं, 6 air bags, A B S, E B D, ये सब चीज़ें आपको दी गई है। प्लस एडास जो है उसका मॉड्यूल अब आ गया है, जो कि सेगमेंट में ऑलमोस्ट अब एक तरीके से नॉर्म बनता जा रहा है, क्योंकि सिटी में आया है। अब यहाँ पर भी आपको देखिए एडास का मॉड्यूल जो है नजर आएगा। फिर यहाँ पे एक कैमरा सेटअप भी होता है जो कि हम यूजुअली स्टैंडर्ड देखते हैं, तो वही चीज़ यहाँ पर भी दे दी गई है, जिसमें कि आपको वही लेन डिपार्चर वार्निंग हो गया, असिस्ट हो गया, फिर आपका अडेप्टिव क्रूज कंट्रोल हो गया, इमरजेंसी ब्रेकिंग हो गया, वो सभी फीचर्स जो है आपको मिल जाते हैं। और जब भी हमने Hyundai के टेस्ट किए हैं एक्चुअली परफॉर्म अच्छा करते हैं। अब इसके सामने कैसे परफॉर्म करेंगे, जब चलाएंगे तब उसके बारे में बात करेंगे। But overall I think safety wise features दे दिए गए हैं। I wish कि जो प्लेटफॉर्म की जो क्रैश वर्दीनेस हो उसमें, तो वो एक चीज़ हो जाए तो बहुत अच्छी बात होगी। अब फाइनली इंजन की बात कर लेते हैं, क्योंकि उसमें एक बड़ा बदलाव हुआ है। एक्चुअली इसमें कोई बदलाव नहीं हुआ, ये वही 1.5 लीटर का इंजन है, बस ये ई ट्वेंटी कंपैटिबल है, वही 4 सिलेंडर का इंजन जो आप हमेशा से देखते आए हो, एग्जैक्टली वही है। हाँ ये है कि अब जो एक और पेट्रोल इंजन है जिसकी दरकार आई थिंक इनको थी, इनके पास ऑलरेडी एक 1.4 लीटर का टर्बोचार्ज इंजन था, बट इसके साथ में इन्होंने 1.5 लीटर का टर्बोचार्ज इंजन दिया है।
जो कि नंबर्स की अगर आप बात करोगे तो ठीक ठाक लग रहा है। 160 PS that means लगभग 157 158 bhp और 253 न्यूटन मीटर्स का पीक टॉर्क, जो कि सेवन स्पीड डीसीटी के साथ में आता है। अब इनके डीसीटी वाले वर्जन जो है उसकी क्लेम्ड फ्यूल एफिशिएंसी है, इन्होंने 20 से ज़्यादा बोली है, बट मैं आपको ऑनेस्टली बता, बता सकता हूँ, मैं जयपुर से अभी दिल्ली डीसीटी में ही आया हूँ, वेन्यू डीसीटी में, जो कि वन लीटर के साथ में आता है। ऑफकोर्स स्मॉलर इंजन है, थोड़ा ज़्यादा काम करना पड़ता है ऑल दैट, बट फिर भी अगर आप देखोगे तो वो डीसीटी कभी भी फ्यूल एफिशिएंट नहीं हुआ। तो 20 का क्लेम है, मेरे हिसाब से 10-12 का दे दे तो बहुत बड़ी बात होगी। अगेन जब टेस्ट करेंगे तब बात करेंगे। फिर एक 1.5 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन है जो कि जनरली ज़्यादा फ्यूल एफिशिएंट इनका माना जाता है, वो भी अगेन 12-13 की फ्यूल एफिशिएंसी रियलिस्टिकली आपको दे देगा। बट जो डीजल था, जो कि एक बहुत ही एक्साइटिंग एक इंजन था, आई थिंक इस सेगमेंट में अब डीजल बचा ही नहीं है। आ, तो मुझे लगा था कि ये लोग शायद रिटेन करेंगे क्योंकि इनकी परसेंटेज ऑफ जो सेल है वो डीजल की अभी भी मोस्ट कार्स में बहुत अच्छी आती है। इसकी ऑफकोर्स डाउन हुई है अभी लास्ट के कुछ मंथ्स में क्योंकि उन्होंने बनाना ही बंद कर दिया है। बट अब आपके लिए सिर्फ पेट्रोल इंजन हैं, दोनों ई ट्वेंटी कंपैटिबल हैं, दोनों आर डी ई नॉर्म्स के हिसाब से हैं जो कि सबको बनाने ही पड़ेंगे। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन है। प्राइसिंग की जहाँ तक बात है तो प्राइसिंग एक बार को अगर आप देखोगे तो आपको अच्छी लगेगी, बट अगर आप Honda City variant to variant compare करोगे तो होंडा सिटी के सेकंड वेरिएंट से ही एडास के फीचर्स आपको मिलने लग जाते हैं, wireless charger, Apple CarPlay, Android Auto and all that, वो सारी जो चीज़ें हैं वो आपको मिल जाती है। यहाँ पर एडास जाना है तो आपको टॉप एंड वेरिएंट में जाना पड़ेगा, जो कि लगभग आपको साढ़े सत्रह लाख या साढ़े सोलह, साढ़े सत्रह लाख के आसपास कॉस्ट करता है। एग्जैक्ट प्राइस आपको यहाँ पे दिख जाएगी। बट होंडा सिटी में सेकंड वेरिएंट से ही आपको जो वी वेरिएंट है उसी से आपको एडास लेवल टू फीचर्स मिलने लग जाते हैं और उसकी प्राइस जो है वो एक्चुअली इससे काफ़ी कम है। बाकी कभी कंपैरिजन करेंगे तब उसके बारे में बात करेंगे, बट यही सब कुछ है इस गाड़ी के बारे में अभी। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करना और शेयर करना ना भूलिए। अगर कोई सवाल हैं जो कि रह गए हैं तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हम उसका जल्द से जल्द जवाब देंगे। Thank you so much people for watching this video.